Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. आज का वीडियो है Vedanta लिमिटेड पे। Vedanta लिमिटेड से रिलेटेड दो बड़े अपडेट आए हैं। पहला अपडेट आया है Vedanta की ultimate holding company Vedanta resources से रिलेटेड। Vedanta रिसोर्सेज ने अपने बॉन्ड होल्डर्स की रीपेमेंट कंप्लीट कर दी है। ये प्रोसेस कंप्लीट होना था 7 फरवरी 2024 को और इससे रिलेटेड अपडेट अब Vedanta रिसोर्सेज की तरफ से आ गया है। Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड ने अपने 3.2 बिलियन डॉलर के बॉन्ड्स की मैच्योरिटी को एक्सटेंड करने के लिए पेमेंट करी है और इस पेमेंट के बाद अब Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड के आने वाले दो साल के बॉन्ड्स की पेमेंट एक्सटेंड हो गई है 2029 तक। क्या है ये फुल न्यूज, ये जानेंगे हम आज के इस वीडियो में। इसके अलावा Vedanta से रिलेटेड एक और न्यूज आई है। न्यूज रिपोर्ट्स के हिसाब से Vedanta के प्रमोटर अब अपने शेयर्स को सेल कर सकते हैं और डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं because lenders ने रेस्ट्रिक्शन लिफ्ट कर दिए हैं। As we all know, Vedanta में प्रमोटर की 63.71% की होल्डिंग है। Vedanta के प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग प्लेज करके लोन लिए हुए थे। अब न्यूज रिपोर्ट्स के हिसाब से ये प्लेज रिमूव हो गया है और Vedanta के प्रमोटर अब अपनी होल्डिंग सेल कर सकते हैं। सो, इस न्यूज का एनालिसिस भी हम आज के इस वीडियो में करेंगे। इसके अलावा स्टॉक अब क्या लेवल दिखा सकता है ये भी जानेंगे। सो, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिले, हम आपके लिए इंपॉर्टेंट अपडेट्स आगे भी लाते रहें। सो, Vedanta रिसोर्सेज ने अपने बॉन्ड होल्डर्स की रीपेमेंट कंप्लीट करी है। Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड के कुछ बॉन्ड मैच्योर होने वाले थे 2026 तक। कंपनी के पास फंड्स नहीं थे इन बॉन्ड्स की पेमेंट करने के लिए। सो कंपनी ने एक एक्सरसाइज करी थी अपने बॉन्ड होल्डर्स के साथ, जिसको कि कंपनी ने नाम दिया था कॉन्सेंट सॉलिसिटेशन, और वहां पर कंपनी ने अपने बॉन्ड होल्डर्स से कुछ डिस्कशन किए थे। उसके बाद कंपनी के बॉन्ड होल्डर्स ने वोटिंग के थ्रू अपना अप्रूवल दिया था कि कंपनी इन बॉन्ड्स की मैच्योरिटीज को एक्सटेंड कर दे। ये चार बॉन्ड्स हैं Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड के जो इस प्रोसेस में इन्वॉल्व थे। ये बॉन्ड्स अर्लियर मैच्योर होने थे जनवरी 2024 में, अगस्त 2024 में, मार्च 2025 में एंड अप्रैल 2026 में। इन बॉन्ड्स के लिए कंपनी ने अपने बॉन्ड होल्डर्स के साथ डिस्कशंस किए। उसके बाद बॉन्ड होल्डर्स की कंसेंट के बाद कंपनी ने इन बॉन्ड्स की मैच्योरिटी एक्सटेंड कर ली। टोटल 3.2 बिलियन डॉलर के ये बॉन्ड्स हैं जिनकी मैच्योरिटी एक्सटेंड हुई है और अब ये मैच्योरिटी एक्सटेंड हो गई है 2029 तक। लेकिन इस मैच्योरिटी को एक्सटेंड करने के लिए Vedanta को बॉन्ड्स की टर्म में थोड़े चेंज करने पड़े, इंटरेस्ट रेट यानी कि बॉन्ड्स के कूपन रेट इंक्रीज करने पड़े और कुछ अपफ्रंट पेमेंट भी करनी पड़ी। यहाँ पर Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड ने इस प्रोसेस को करने के लिए अपफ्रंट पेमेंट की है अराउंड 779 मिलियन डॉलर की अपने बॉन्ड होल्डर्स को। इन 779 मिलियन डॉलर्स को रूपी टर्म्स में अगर हम कन्वर्ट करें तो ये होता है अराउंड 64-6500 करोड़ रुपीस। सो ये पेमेंट Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड ने अपने बॉन्ड होल्डर्स को करी है इस डेट रिस्ट्रक्चरिंग एक्सरसाइज को करने के लिए, और कंपनी ने पेमेंट अपने बॉन्ड होल्डर्स को कंप्लीट कर ली है 7 फरवरी 2024 को। और इस पेमेंट को कंप्लीट करने के बाद कंपनी यानी कि Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड ने एक प्रेस स्टेटमेंट भी रिलीज किया है, उसको हम इस वीडियो में आगे देखेंगे। सो 779 मिलियन डॉलर की पेमेंट के साथ कंपनी ने एक और पेमेंट की है अपने बॉन्ड होल्डर्स को।
कंपनी ने अपने बॉन्ड होल्डर को कंसेंट फी पे करी है। ये पेमेंट है अराउंड 68 मिलियन डॉलर की जो कंपनी ने अपने बॉन्ड होल्डर्स को करी है इस रीस्ट्रक्चरिंग को करने के लिए। और इसको करने के बाद कंपनी के four series of bond restructure हो गए हैं, जिससे कंपनी का डेट बर्डन अब ईज आउट हो जाएगा। इसके अलावा कंपनी की ultimate holding company Vedanta resources limited ने दिसंबर में ही 1.25 बिलियन यूएस डॉलर का लोन भी प्रोक्योर किया है प्राइवेट क्रेडिट लेंडर से अपनी डेट ऑब्लिगेशंस को मीट करने के लिए, जो कि मेच्योर हो रही हैं 2024 में और 2025 में। सो आने वाले थ्री फोर ईयर में ये ग्रुप बहुत फोकस में रहेगा कि कैसे ये ग्रुप अपने डेट को मैनेज करता है, कैसे ये अपने डेट की पेमेंट करता है अपने बॉन्ड होल्डर्स को और अपने अदर लेंडर्स को। सो ये है वो प्रेस स्टेटमेंट जो Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड ने रिलीज किया है। इसमें ये बताया गया है कि Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड ने अपने बॉन्ड होल्डर्स की रीपेमेंट कंप्लीट कर दी है 7 फरवरी 2024 को। बॉन्ड होल्डर्स की कंसेंट के हिसाब से 3.2 बिलियन डॉलर के बॉन्ड्स की मैच्योरिटीज़ को एक्सटेंड करने के लिए 2029 तक। तो अब ये मैच्योरिटीज़ कंपनी की 2029 तक एक्सटेंड हो गई हैं। वीआरएल ने यहाँ पर यह भी बताया है कि इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करने के बाद वीआरएल की डेट मैच्योरिटीज़ अब इवनली स्प्रेड हो जाएगी, जो इस एक्सरसाइज का मेन पर्पस था Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड का। इसके अलावा इस प्रेस स्टेटमेंट में demerger पर भी बताया गया है। यहाँ पर यह बताया गया है कि Vedanta ग्रुप ने सितंबर मंथ लास्ट ईयर में demerger और रीऑर्गेनाइजेशन प्लान अनाउंस किया था। उस demerger की प्रोग्रेस पे भी कंपनी टाइमली बेसिस पे इन्फॉर्म करेगी, ये इस प्रेस स्टेटमेंट में Vedanta रिसोर्सेज लिमिटेड ने बताया है। एंड Vedanta से रिलेटेड नेक्स्ट न्यूज़ जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक करिए। आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। सो कंपनी से रिलेटेड सेकंड न्यूज़ ये आई है कि कंपनी के प्रमोटर यानी कि Vedanta के प्रमोटर अब अपने शेयर सेल कर सकते हैं इस कंपनी में, क्योंकि लेंडर ने रेस्ट्रिक्शन लिफ्ट कर दिए हैं। मनी कंट्रोल का ये आर्टिकल है जिसमें कि बताया गया है कि Vedanta के प्रमोटर अब अपने शेयर को सेल कर सकते हैं और डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी के एक लेंडर ओसीएम वर्डे 11 इन्वेस्टमेंट ने जो चार्ज क्रिएट किया था कंपनी के शेयर्स पे वो रिलीज हो गया है। और इस आर्टिकल में ये भी कहा गया है कि इससे रिलेटेड अनाउंसमेंट भी कंपनी ने किए हैं थर्सडे को। इस आर्टिकल के हिसाब से कंपनी ने 2020 से फंड्स रेज करने के लिए अपने शेयर्स को प्लेज किया है। कंपनी के प्रमोटर्स ने अराउंड 63.71% ऑफ शेयर्स को प्लेज किया है। और इसके बाद Vedanta की जो प्रमोटर ग्रुप एंटाइटीज हैं, Vedanta holdings Mauritius, Finsider international company, Vedanta resources and Westgate, उन पर लेंडर्स ने ये रेस्ट्रिक्शन लगाया था कि वो कंपनी के शेयर सेल नहीं कर सकते, ट्रांसफर नहीं कर सकते और डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकते। इस आर्टिकल में यह भी बताया गया है कि 7 फरवरी 2024 को Vedanta holding Mauritius 2 limited ने एक ग्लोबल रिलीज डीड एग्जीक्यूट किया है ओसीएम वर्डे के साथ, और इसके होने के बाद अब Vedanta के प्रमोटर्स अपने शेयर को सेल भी कर पाएंगे, डिस्पोज ऑफ भी कर पाएंगे। और इससे रिलेटेड मेंशन है कंपनी की लेटेस्ट एक्सचेंज फाइलिंग में फरवरी 8 की। तो क्या कंपनी के प्लेज्ड शेयर अब रिलीज हो गए हैं, चलिए जानते हैं। सो यहाँ पर Vedanta ने कुछ अनाउंसमेंट किए हैं इस मैटर से रिलेटेड। 7 फरवरी 2024 का ये डॉक्यूमेंट है जो कि एक्सचेंज में सबमिट किया गया है 8 फरवरी 2024 को। यहाँ पर ये बताया गया है कि Vedanta ने डिस्क्लोजर किए हैं under regulation 31 of securities and exchange board of India acquisition of share and take over regulation 2011 के अंडर।
इस एक्सचेंज फाइलिंग में बताया गया है कि इन डेट्स पर जो यहाँ पर मेंशन की गई हैं, एक सब्सक्रिप्शन एग्रीमेंट हुआ है OCM Verde 11 PT Investment Limited, Vedanta Holding Mauritius 2 Limited, Finsider International Company Limited, Vedanta Resources Limited और वेस्ट ग्लोब लिमिटेड के बीच में। इस एग्रीमेंट के अंडर एक चार्ज क्रिएट किया गया था VHML 2, FICL और वेस्ट ग्लोब के शेयर्स पर और कुछ रिस्ट्रिक्शन लगाए गए थे प्रमोटर ग्रुप एंटाइटीज पे कि वो अपनी होल्डिंग को सेल नहीं कर सकते, लीज नहीं कर सकते, ट्रांसफर नहीं कर सकते और डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकते, जो उन्होंने Vedanta लिमिटेड में एक्वायर की है। और इसमें फर्दर ये भी बताया गया है कि pursuant to global release deed dated 23 मई 2023 और इंडियन रिलीज डीड डेटेड 23 मई 2023 FICL के शेयर्स पे जो चार्ज क्रिएट किया गया था OCM के फेवर में उसको रिलीज कर दिया गया है। FICL है यहाँ पर फिनसाइडर इंटरनेशनल कंपनी लिमिटेड, ये Vedanta की प्रमोटर कंपनी है। लेकिन इस एक्सचेंज फाइलिंग में यह भी बताया गया है कि VHML 2 और वेस्ट ग्लोब के शेयर्स पे जो चार्ज है वो अभी भी इन फोर्स रहेगा, वो चार्ज रिलीज नहीं हुआ है। सो ये जो एंटाइटीज हैं VHML 2 यानी कि Vedanta holding Mauritius 2 limited और वेस्ट ग्लोब लिमिटेड, ये एंटाइटीज अभी भी अपने शेयर्स को सेल, लीज, ट्रांसफर और डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकती हैं Vedanta के, क्योंकि इनका चार्ज अभी इनफोर्स रहेगा। इस डॉक्यूमेंट में एक एनेक्सर भी दिया गया है। 7 फरवरी 2024 का ये डॉक्यूमेंट है। BSE और NSE दोनों जगह पर इसकी रिपोर्टिंग की है Vedanta लिमिटेड ने। ये छह कंपनी Vedanta की प्रमोटर कंपनी है जिनके शेयर प्लेज किए गए थे। अब इस प्लेज में से कुछ प्लेज रिलीज हुआ है। प्लेज रिलीज हुआ है फिनसाइडर इंटरनेशनल कंपनी लिमिटेड की होल्डिंग पे। यहाँ पर हम देख सकते हैं रिलीज ऑफ एनकम्ब्रेंस मेंशन किया गया है और इसकी डेट दी गई है 7 फरवरी 2024। बट यहाँ पर ये क्लियरली मेंशन किया गया है कि सिर्फ फिनसाइडर इंटरनेशनल कंपनी लिमिटेड के शेयर्स पे जो चार्ज क्रिएट हुआ था वही रिलीज हुआ है। जो चार्ज VHML 2 और वेस्ट ग्लोब के शेयर्स पे क्रिएट हुआ है वो अभी भी रिलीज नहीं हुआ है। सो ये है मेरी अंडरस्टैंडिंग Vedanta से रिलेटेड इस आर्टिकल पे। मेरे व्यू के हिसाब से सिर्फ फिनसाइडर इंटरनेशनल कंपनी लिमिटेड के शेयर्स पे जो प्लेज क्रिएट हुआ था वही रिलीज हुआ है। अदर प्रमोटर्स के शेयर पे जो प्लेज है वो अभी भी वैसे ही इन फोर्स है। बट इस आर्टिकल से समहाउ मुझे ये इंप्रेशन आ रहा था कि सभी प्रमोटर्स के शेयर पे जो प्लेज है वो अब रिलीज हो गया है, बट ऐसा नहीं हुआ है। आपका क्या व्यू है, आप भी इस पर कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। एंड वीडियो कंक्लूड करने से पहले स्टॉक पे इंपॉर्टेंट लेवल की बात करें तो स्टॉक ने बहुत टाइम के बाद 280 से ऊपर का लेवल दिखाया था, लेकिन उस लेवल पे जाने के बाद 285.85 का हाई दिखाने के बाद Vedanta के स्टॉक में फिर से गिरावट आ गई। अब इस स्टॉक के लिए जो सपोर्ट का लेवल था 277 से 278 का लेवल, वो स्टॉक के लिए रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा और स्टॉक के लिए सपोर्ट का लेवल रहेगा 268 से 266 का सपोर्ट जोन। सो ये इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा Vedanta लिमिटेड के स्टॉक के लिए। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.